सतगुरु के साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु माता जी के आशीर्वाद से दासी आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं देती है और सतगुरु माता जी के चरणों में यही अरदास करती है कि सच्चे पातशाह सबके घर में खुशियाँ खेड़े हों, बहारें हों, सब खुशी खुशी ये दीपावली का त्यौहार खुशी से मनाएं। सच्चे पातशाह यही आप जी के चरणों में अरदास है। सबके लिए त्यौहार मंगलकारी हो, शुभकारी हो, हितकारी हो। जैसे sampuran hardev vani में भी सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने इस शब्द द्वारा हमें समझाया है। 242 शब्द में कहा गया है, छट जाए अज्ञान अंधेरा तो फिर रोज दीवाली है। सच्चे पातशाह ने हमारे मनों में जो ये ब्रह्म ज्ञान की जोत जलाई है, कहते हैं कि संतों महापुरुषों के तो हर रोज हर दिन है खुशियाँ, हर दिन त्योहार, संतों के आंगन में छाई बहार। सतगुरु माता जी की कृपा से ब्रह्म ज्ञान की जोत जिस मन में भी जग गई है उसके लिए ये अज्ञानता का अंधेरा खत्म हो गया है और हर रोज उसके मन में दीवाली बसी हुई है। जिस तरह मन में दीवाली है, ये अज्ञानता का अंधेरा जब खत्म हुआ तो मन में दीवाली हुई है। इसी तरह हमने दिए जलाकर अपने इस त्योहार को भी खुशी खुशी मनाना है। छट जाए अज्ञान अंधेरा तो फिर रोज दीवाली है, ज्ञान उजाला डाले डेरा तो फिर रोज दीवाली है, मन अवध में राम जो आए तो फिर रोज दीवाली है। मन में राम, भगवान राम जी के आने का मतलब यही कि हमारे मन में सभी के लिए सद्भावना हो, अच्छे अच्छे विचार हों, हम सभी का भला करते चले जाएं तो फिर हमारे लिए दीवाली का त्यौहार मनाना सही है। अहंकार का वध हो जाए तो फिर रोज़ दीवाली है। जब मन से अहंकार ख़त्म हो जाता है तो कहते हैं कि उस इंसान की भी हर रोज़ सतगुरु ने दीवाली ही कर दी है। जोत से जोत जगाते जाएं तो फिर रोज़ दीवाली है, रोशन राह बनाते जाएं तो फिर रोज़ दीवाली है, प्रेम प्रीत की फुलझड़ी हो तो फिर रोज़ दीवाली है, मिलवर्तन की जुड़ी कड़ी हो तो फिर रोज़ दीवाली है, समदृष्टि की बटे मिठाई तो फिर रोज़ दीवाली है, जग हो एक परिवार की न्याई तो फिर रोज़ दीवाली है, झूठ पर मन की विजय हो तो फिर रोज़ दीवाली है, कहे हरदेव सत्य की जय हो तो फिर रोज़ दीवाली है। जिस मन में ये सच्चाई बस गई है उसके लिए हर रोज़ दीवाली ही दीवाली है। हाँ संगत जी, अब हम हमें सेवा का भी सतगुरु माता जी किस तरह मौका दे रहे हैं। कहते हैं कि सेवा सिर्फ सेवा भावना से होती है। सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी महाराज ने भी एक बार अपने विचारों में फरमाया कि सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने इतना सुंदर नक्शा हमको बनाकर दिया है, हमारे लिए समागम की रूपरेखाएं इतनी खूबसूरत बना दी हैं कि अगर हम उस पर अमल करें तो अपने आप खूबसूरत तरीके से ये सारा कुछ हो पाएगा। बाबा जी कहते थे, सेवा कोई बड़ी या छोटी नहीं होती, सेवा सिर्फ सेवा भावना से होती है, उसमें मैं नहीं होती, अहंकार नहीं होता। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने भी खुद यूनिफॉर्म पहनकर वर्षों वर्ष सेवा की है। आजकल के स्वार्थ भरे युग में आप महापुरुष अपनी खुद की परवाह न करते हुए अच्छी तरह से मैदानों में सेवा करते हैं। जब यह समागम सेवा होती है या और भी सेवा के अवसर जब सतगुरु देता है तो किस तरह महापुरुष निष्काम भाव से सेवा करते हैं, तन मन तन मन की सेवा कर रहे हैं, ताकि जो महापुरुष हमारे घर आ रहे हैं हम उनके लिए अच्छी सी खूबसूरत सी व्यवस्था कर पाएँ। ऐसा संतों महापुरुषों का ध्यान होता है। जो संत महापुरुष अपने घर में महापुरुषों को चरण डलवाते हैं, महापुरुषों के चरण डलवाते हैं, तो उनके मन में यही भाव होता है कि हम अच्छी से अच्छी उनके लिए सेवा करें, अच्छी से अच्छी उनकी खूबसूरत सी व्यवस्था कर पाएँ। निरंकार कृपा करे, सभी को तन मन धन के सारे सुख दे, तंदुरुस्ती दे, और चाहे बच्चे हैं, चाहे नौजवान हैं, चाहे बहनें हैं, चाहे बुजुर्ग भाई हैं, सभी बढ़ चढ़कर सेवाएं कर पाएँ और मिशन के साथ और दृढ़ता से आगे बढ़ें। यही सच्चे पातशाह के चरणों में अरदास है। मेरे मालिक दीन दयाल, तू जिससे जो भी कराना चाहता है तू करवा लेता है। हमारे अंदर कोई भी ताकत नहीं है कि हम कुछ कर पाएँ। यही आप जी के चरणों से आशीर्वाद मांगते हैं कि जो आप जी को जो तुझ पावे साई पलिकार, तू सदा सलामत है निरंकार। सच्चे पातशाह जो आप जी को अच्छा लगता है वही हम करें। हमें संत महापुरुष यही समझाते हैं कि हम कर्म योगी बने। जीवन के सभी काम किसी न किसी उद्देश्य के अधीन होते हैं। व्यक्ति कर्म करता हुआ अपने जीवन लक्ष्य की पूर्ति के लिए आगे बढ़ता है। सतगुरु द्वारा बताई गई भक्ति मार्ग भी इसी उद्देश्य की पूर्ति करते हैं। हम एक और प्रभु निरंकार को अपने अंग संग जानकर आनंदित होते हैं, वहीं दूसरी ओर अपने पारलौकिक जीवन को संवारने और सजाने की कला भी सीखते हैं। लौकिक सुख की प्राप्ति के लिए पांच प्रणों को अपनाना होता है, वहीं परलौकिक जीवन को संवारने के लिए तीन कर्मों का को अनिवार्य रूप से अपने जीवन का अंग बनाना पड़ता है। इन प्रणों और कर्मों की अनदेखी करके और इनमें कहते हैं कि अब इन प्रणों और कर्मों की अनदेखी करके हम सुख शांति से वंचित ही नहीं रहते, बल्कि हम दुखी भी हो जाते हैं। इसलिए हमने इन पांच प्रणों को भी अपनाना है और जो हमें सतगुरु कर्म करने के लिए कह रहे हैं, हमने उन कर्मों को भी करना है। हमने इनकी अनदेखी नहीं करनी। अगर हम सुख शांति पाना चाहते हैं, सुख शांति चाहते हैं, तो हम इन प्रणों पर भी चलें और जो सतगुरु कर्म करने के लिए कह रहे हैं उनको भी हम अपने जीवन में कर्म रूप में ढालें। संतों महापुरुषों ने ज्ञान मार्ग को दो धारी तलवार कहा है। इसमें थोड़ी सी भी अगर लापरवाही हो जाती है तो यह हमें गहरा जख्म दे सकती है और सुखों की बजाय हमें दुखों को भोगना पड़ सकता है। इसलिए संतों ने हमें समझाया है कि जानबूझ जो करे डिठाई ताको नरक लिखा है भाई। कहने का भाव कि जानबूझकर की गई हवेल अवहेलना हमें नरक में जाने से भी रोक नहीं सकती। इसके विपरीत महापुरुषों की वाणियों को गुरु का आदेश मानकर जब हम उसे कर्म रूप में ढालते हैं तो हमारा हर मुश्किल रास्ता आसान बन जाता है। हम आगे बढ़ते चले जाते हैं और हमें खुद भी पता नहीं चलता कि हमने कैसे यह रास्ता पार कर लिया है। फिर सुख और शांति भी हमारे अंग बन जाते हैं। एक पल के लिए भी वे हमारा साथ नहीं छोड़ना चाहते। हम जितनी गहराई में उतरते चले जाते हैं उतनी ही ठंडक और सुख चैन हमें मिलता चला जाता है। हमारे सारे मन के विकार धुलते चले जाते हैं, विचारों में परिवर्तन आ जाता है, व्यवहार बदल जाता है, एक एक कदम हमारा सही चलने लग जाता है, सही उठने लग जाता है और हमारा सोया हुआ विवेक भी जाग जाता है। हम हमेशा आनंदित रहते हैं। यद्यपि यह जरूरी नहीं कि इस रास्ते में चलकर हम बलवान, धनवान और विद्वान ही बन जाएं। ज्ञान हमारे पुराने दागों को मिटा देता है, साथ ही हमें हमें पुरानी तेज से सराबोर भी कर देता है। हम खिले खिले होते हैं। एक दूसरे महापुरुष से मिलते ही निरंकार की यादें ताज़ा हो जाती हैं। जब कुशलता पूछी जाती है, कुशल मंगल पूछा जाता है, तो हमारा जवाब होता है, बड़ी कृपा है सच्चे पातशाह की, बड़ी कृपा है महाराज, आप जैसे रख रहे हो हम बहुत खुशहाल है। जन्मों जन्मों से बनी हुई हमारी रोने की आदत समाप्त हो जाती है। ज्ञान ने इस मायूसी को हंसी हंसी में बदल डाला। हमें संतोष धन मिल गया, भौतिक सारे धन तुच्छ हो गए और हम अपने आप ही कह उठते हैं, गोधन गजधन बाजी धन और रतन धन खान, जब आवे संतोष धन, सब धन दूरी समान। कहते हैं कि जब संतोष धन मन में आ जाता है, संतोष हो जाता है, सब्र हो जाता है, तो गौवों रूपी धन, हाथियों रूपी धन, घोड़ों रूपी धन, हीरे मोती रतन धन, खान रूपी धन, सब धन धूल के समान लगने लग जाते हैं, क्योंकि हमें सही मायनों में समझ आ जाती है कि सच्चा धन कौन सा है। लेकिन ये समझ तभी आती है जब हम सतगुरु के चरणों में जुड़कर इस ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त कर लेते हैं। इसे ही प्रभु रजा में जीना और प्रभु का शुक्रगुजार होना कहा गया है। जो कुछ देवे वो कुछ खाके शुक्र मनाना सीखिए, जिस रंग रखे उस रंग रह के प्रेम निभाना सीखिए। जिस तरह भी सच्चा पातशाह रखे, हमने समर्पित भाव में रहकर अपना जीवन जीते चले जाना है। सही मायनों में यही भक्ति है कि हमारा सतगुरु के ऊपर अटूट विश्वास रहे, और ऐसी अवस्था पूर्ण सतगुरु की भक्ति से ही आती है और किसी प्रयास से ऐसा करना संभव नहीं है। कहने का भाव कि पूर्ण सतगुरु रूपी सुनार मिले और ज्ञान रूपी हथौड़े की चोट पड़े तो वह उसके पुराने सभी रूपों को मिटाकर अपने रूप में घड़ लेता है। ज्ञान हमारा बाहरी स्वरूप ही नहीं बदलता, इस पूर्ण के सांचे में भी हमें ढाल देता है। जहाँ हमारे भाव बदल जाते हैं, हमें पूरा विश्वास हो जाता है। एको ब्रह्म द्वितीय नास्ति, एक ही ब्रह्म है, दूसरा कुछ भी नहीं है। हमें विचार करना है कि हमें पूर्ण सतगुरु मिला हुआ है, हमें पूर्ण सतगुरु मिला हुआ है, फिर भी हमारे अंदर कोई परिवर्तन क्यों नहीं हो रहा है। फिर हमें यह मान लेना चाहिए कि हमने पूर्ण गुरु के वास्तविक स्वरूप का बोध ही प्राप्त नहीं किया है। इसलिए भक्तों की लाइन में आकर भी हम भक्ति के असली सुख से वंचित हैं। हम लगातार सत्संग करते हैं, महापुरुषों की वाणियों को भी सुनते हैं। उन वाणियों को हम अपने मस्तिष्क में इसलिए नहीं बिठाते कि हमारी बारी आने पर हम इन विचारों को सुनने वालों के बीच रखकर असर डाल सकेंगे, बल्कि हम इसलिए इन वाणियों को सुनते हैं कि हम इनको अपने कर्म रूप में ढाल पाएंगे। हमारी चतुराई से भले ही सुनने वालों पर कुछ असर पड़ जाए, किंतु हमें क्या मिला अगर हमने ये बातें सुनने सुनाने तक ही रखी। अगर यहाँ भी हमने अपनी चतुराई दिखाई कि हम तो बहुत बड़े भगत बन गए हैं, देखो हम कितने अच्छे अच्छे विचार कर लेते हैं, तो ऐसा क्या करने से हमारा अपना ही नुकसान है। सुनने वालों पर तो असर हो जाएगा, वो तो उस बात पर विश्वास कर लेंगे, लेकिन हमें क्या मिलेगा? हम कुछ भी प्राप्त नहीं कर पाएंगे।
हम जिस वस्तु को लेने आए थे वह तो हमें प्राप्त ही नहीं हो सकी। उल्टा वक्ता होने का सूक्ष्म अभिमान हमारे मन में आ गया। हम अच्छे वक्ता बन बैठे, किंतु एक अच्छा इंसान नहीं बन पाए, अच्छा पिता, अच्छा पुत्र नहीं बन पाए, योग्य पति नहीं बन पाए, मिलनसार पड़ोसी नहीं बन पाए, सच्चे समाज सेवी नहीं बन पाए और ना ही एक योग्य नागरिक ही बन पाए। दीपक रोशन मिला, लेकिन इसके बावजूद भी दीपक के नीचे का अंधेरा वैसे का वैसा ही बना रहा। इसलिए संतों महापुरुषों ने बार बार आवाज़ लगाई कि हर तरह के सुधार और निखार के लिए ज्ञान को कर्म में ढालने की जरूरत है। जब ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने। यह बिल्कुल सच्चाई है। कर्महीन विचारों द्वारा इंसान जनमानस को भी ज़्यादा देर लुभा नहीं सकता। जब भी इस खोखलेपन का एहसास होगा तो वे दूध की मक्खी की तरह निकाल बाहर करेंगे। गुरु पीर पैगंबरों की जीवनी जब हम देखते हैं तो पाते हैं कि उनके एक भी शब्द ऐसे नहीं निकले जिसे उन्होंने स्वयं कर्म रूप में नहीं ढाला था। उन्हें कर्म करते हुए यातनाएं सहनी पड़ी, यहाँ तक कि अपने तन की आहुति भी देनी पड़ी। फिर भी जीते जी उन्होंने अपनी मैं को मार दिया और अमर हो गए। अक्सर संतों में महापुरुषों के विचार आते हैं कि हमें सेवा, सिमरन, सत्संग करना चाहिए, वचनों का पालन ही गुरसिक्खी है। किंतु स्वयं साध संगत जो माता कहलाती है उसे हमारी सारी चतुराई का पता होता है। गुरु की हजारों हजार आंखें भी तो यही हैं। वे हमें अच्छा विचारक कह तो देते हैं, किंतु हमारी बातें तब तक उन पर असर नहीं डालती जब तक कि हमारी कथनी और करनी में अंतर चल रहा होता है। आज ऐसे भगत जन जो गुण वाले तो हैं, किंतु सतगुरु उन्हें प्राप्त नहीं हुए हैं। उनकी निगाह हमेशा हमारी गलतियों और कमियों को गिनने में लगी रहती है। थोड़ी सी हमारी चूक हमें फजीहत के घेरे में डाल देती है। हम पूर्ण गुरु हो वाले होकर भी हम चारों खाने चित्त गिरे हुए नजर आते हैं। सतगुरु की ओर उनकी उंगलियां उठने लगती हैं, इसलिए नहीं कि हमने गलती की, बल्कि इसलिए कि उन्हें भी विश्वास है कि पूर्ण गुरु का गुरसिख ही गलतियों पर अंकुश लगा सकता है। इसलिए अगर इस ओर हम थोड़ा सा भी ध्यान दें तो गुरु मर्यादा की रक्षा कर सकते हैं, एक विश्वासी गुरसिख बन सकते हैं। शर्त केवल इतनी है कि हमें हर पल सतगुरु का भय हो, साध संगत का भय हो, परिवार समाज में जहाँ भी हम रहते हैं हमसे गुरु मर्यादा भंग ना हो, तो गुरु कृपा से हमें वह सब कुछ प्राप्त हो सकता है जिसकी हम इच्छा रखते हैं, जिसकी हम चाहना करते हैं।
विश्वासी बनने के लिए हमारा प्रयास हो, बाकी जैसा सतगुरु चाहते हैं वैसा वे स्वयं हमें बना देंगे। कर्म योगी बनने के सिवा भक्ति की कोई सीढ़ी नहीं है। हम अपने कर्म करते चले जाएं। कहते हैं कि कामिल मुर्शद की रहमत से अल्लाह की जो दीद हुई है, दरअसल उसी रोज ही बंदे की है ईद हुई। हाजिर नाजिर रहने वाला खुदा दिखाया मुर्शद ने, बंदे को है बंदगी का ढंग सिखाया मुर्शद ने। जर्रे जर्रे में खुदा को देख के रूह मुस्काती है, कहे हर देव मनती खुशियाँ नाचती हैं गाती हैं। हाँ संगत जी, किस तरह हमें सतगुरु एक एक शब्द के द्वारा हमें समझा रहे हैं कि हमने प्रभु राम की तरह हमेशा मर्यादा में रहना है, हरदम अपनी रचना से हमने मीठे वचन ही कहने हैं, ऐसे वचन ही बोलने हैं जो दूसरों को ठंडक देने वाले हों, शीतलता देने वाले हों। रोम रोम में राम बसेगा, राम राज्य आ जाएगा, कहे हरदेव ब्रह्म ज्ञान से जग सारा सुख पाएगा। ब्रह्म ज्ञान से ही सुख मिलेगा। ब्रह्म ज्ञान ले लेना ही काफ़ी नहीं है, ब्रह्म ज्ञान की संभाल करना भी जरूरी है। ब्रह्म ज्ञान लेकर हमने तन मन धन से सेवा भी करनी है, सिमरन भी करना है, सत्संग भी करनी है। प्रथम भक्ति संतन कर संगा, सबसे पहली भक्ति की सीढ़ी ही सत्संग बताई है। सत्संग में हम आते हैं तो सब कुछ सीखते हैं और सीखने की भावना से ही हम सीखते ही चले जाएं। यही आप आशीर्वाद देना। हम तो भूलनहार हैं, सच्चे पातशाह आप जी बख्शनहार हो। हमारी गलतियों को न चितारते हुए हमें अपने चरणों में जोड़ के रखना। जिस तरह हम सीख रहे हैं इसी तरह आप जी के चरणों में, संतों महापुरुषों के चरणों में बैठकर सीखते ही रहें। इसी तरह हमें सच्चे पातशाह आप सिखाते ही रहना, हम सीखते ही रहें, हमेशा आप जी के चरणों से जुड़े रहें। जो आप लेसन हमें पढ़ा रहे हो, इस लेसन को हम ताउम्र याद रखें और इसको हम जीवन भर अपने कर्म रूप में ढालते चले जाएं, औरों को भी सुख देते जाएं और खुद भी सुखी होएं। यही आप जी से आशीर्वाद मांगते हैं। सच्चे पातशाह, जिस तरह हमें आप जी ने ये ब्रह्म ज्ञान दिया है, इससे हमें जोड़ के रखना। जिस तरह हम सुखी हुए हैं इसी तरह सारा संसार सुखी हो जाए और सभी के घट में सच्चे पातशाह जिन्होंने भी ब्रह्म ज्ञान की दात नहीं पाई है उनके ऊपर भी आप जी कृपा करना, उनके घट में बैठकर भी उनका पार उतारा करना। दासी आप जी से यही आशीर्वाद मांगती है।
यही कामना करती है और दासी सबके सुखों की कामना के लिए सतगुरु माता जी के चरणों में यही अरदास करती है और सभी के भले के लिए सिमरन करवाएगी। आप जी सभी मिलकर साथ देना। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.